फ्रेंड्स, अगर आप भी Facebook से अर्निंग करना चाहते हो तो यार इसके दो ही तरीके होते हैं Facebook से अर्निंग करने के। या तो आप फेसबुक प्रोफाइल का Professional Mode turn On करो या फिर आप फेसबुक पेज बनाओ। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि हम फेसबुक का turn on professional mode on करके कैसे अर्निंग करें, कैसे नहीं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
दोस्तों आज के इस वीडियो में यही बात करने वाला हूँ, फेसबुक का जो प्रोफाइल का प्रोफेशनल टर्न मोड ऑन करके कैसे अर्निंग कर सकते हैं और कैसे नहीं। फ्रेंड्स काफी नॉलेजेबल और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। सारी चीजें बताऊंगा कि इसका जो Professional टर्न मोड ऑन करके इससे कैसे अर्निंग करते हैं, इसके क्या-क्या Monetization Tool होते हैं, रील से ज्यादा अर्निंग कर सकते हैं या लॉन्ग वीडियो से अर्निंग कर सकते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
दोस्तों काफी नॉलेजेबल और अच्छा वीडियो होने वाला है, तो चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पर बिना टाइम वेस्ट किए। ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको देखता हूं, जैसे ये फेसबुक दिख रहा होगा इस पर क्लिक करते हैं और अब ये देखिए लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा एक प्रोफाइल पिक्चर का ऑप्शन, जस्ट इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे दोस्तों दिख रहा होगा आपको एक थ्री डॉट। मैं सबसे पहले तो ये बता देता हूँ फेसबुक प्रोफाइल का turn on professional mode on कैसे करते हैं। इसके अंदर दोस्तों बहुत सारी चीजें हैं, फॉलो सेटिंग्स, प्रोफाइल स्टेटस, आप चाहो तो इनको भी देख सकते हो। ये देखो जो मैं मेन बात कर रहा हूँ ये है turn on professional mode. जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं, अभी ये ऑफ दिखाई दे रहा था तो इसको ऑन करना पड़ेगा तो ही अर्निंग कर सकते हैं। ये देखो get paid for your content. अगर आप इसको दोस्तों अर्न ऑन नहीं करोगे तो आप इससे अर्न नहीं कर सकते। अब मैं बता देता हूँ, इसके अंदर देखो ये कंटेंट इनसाइट्स है, बहुत सारी चीजें हैं और अब दिख रहा होगा एक ऑप्शन आपको टर्न ऑन का। दोस्तों इस पे क्लिक करते हैं। इसके अंदर नॉर्मल कुछ ज्यादा कुछ नहीं होता, जस्ट फॉर्मेलिटीज होती है, बस आपको वो करनी है तीन चार, और उसके बाद फिर मैं बताता हूँ इससे एक्चुअल में अर्निंग कैसे कर सकते हैं और कैसे नहीं। ये देखो finish setting up your profile. मैंने इसमें कुछ चीजें दोस्तों पहले कर रखी है, आपको बिल्कुल ब्लैंक दिखाई देगा तो आप इनको देख के वन बाई वन कर सकते हैं। जो मेन मेन है मैं बता देता हूँ। ये देखो add details about yourself. सबसे पहले तो दोस्तों आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी बहुत ज्यादा जरूरी होगी यहाँ से कि आप किस कैटेगरी पे काम करते हो। मान लो आप उस पर मूवी की क्लिप अपलोड करते हो या रील्स अपलोड करते हो, कॉमेडी, फनी, एंटरटेनमेंट कुछ भी, या मोटिवेशनल रील्स अपलोड करोगे, वीडियोज करोगे, तो दोस्तों यहाँ से ये देखो कैटेगरी, जैसे मैंने ई एन टी लिखा। अगर आप मूवी क्लिप्स पे काम करते हो तो दोस्तों आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट इसकी प्रॉपर कैटेगरी होती है। ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए चीज बता दी मैंने, सारी चीजें ये एंटरटेनमेंट के अंदर ही आती है, चाहे मूवी की क्लिप्स हो, चाहे फनी रील्स डाल रहे हो इस तरीके से, या एंटरटेनमेंट से रिलेटेड कुछ भी वीडियो जो भी आपको चाहिए यहाँ पे सर्च कर लेना जिस कैटेगरी पे आप कम करना चाहते हो। जैसे मैंने मोटी लिखा, मोटिवेशनल के बारे में बता रहा हूँ, ये सॉरी मूवी, मूवी के बारे में लिखा, तो इस तरीके से कर सकते हो। और इसमें जो आपका मन सर्च करे दोस्तों, मैं सिर्फ आपको तरीका बता रहा हूँ किस तरीके से आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अगर ये कैटेगरी आप सही से सेलेक्ट नहीं करोगे तो यार फेसबुक को ही नहीं पता चलेगा आपके वीडियोज को, रील्स को किन व्यूअर्स के पास रिकमेंड करना है, कैसे और कैसे नहीं। ये देखो इसके अंदर बहुत सारी कैटेगरीज है, actor, artist, athlete, blogger, chef, ये आप अपनी अकॉर्डिंगली यहाँ से सेट कर लेना, जिस चीज के ऊपर काम करो, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है। और अब चलते हैं बैक। बहुत सारे क्रिएटर्स इसको सेलेक्ट नहीं करते और ऐसे ही रील्स और वीडियोज अपलोड करना स्टार्ट कर देते हैं और फिर बाद में दोस्तों ना ही उनके ऊपर व्यूज आते हैं, ना ही कोई वायरल होता है। तो ये देखो, अब चलते हैं बैक। ये चीज मैंने बता दी, एक कैटेगरी कैसे सेलेक्ट करते हैं, आप इन्फॉर्मेशन के लिए चीज बताई है मैंने। और अब देखो ये कुछ फॉर्मेलिटीज है, इनके बारे में जान लेते हैं थोड़ा। ये रिव्यू ऑडियंस सेटिंग्स ये कंप्लीटेड दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे कुछ नहीं करना, जस्ट इसको यहाँ पे पब्लिक पे रखना है हमेशा, क्योंकि पब्लिक पे रखोगे तो ही फेसबुक सबके सामने आपकी जो भी पोस्ट है, रील्स है, वीडियोज उनको रिकमेंड करेगा। जैसे ही पब्लिक पे सेलेक्ट करो और ये डन कर देना। और अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये तो automatically share your Instagram post to Facebook है, ये कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहो तो इसको कर भी सकते हो। आप चाहो कि इंस्टाग्राम की रील ऑटोमेटिकली फेसबुक पे शेयर हो जाए, वो वाला ऑप्शन है। और अब देखो add a profile picture, just इस पे क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी से जो भी आप एक प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट करना चाहो कर सकते हो। ऐड ए कवर फोटो, ये कवर फोटो भी दोस्तों सेम वही है, आपकी गैलरी में जो पीछे दिखाई देता है कवर फोटो, यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है दोस्तों, देखो जो मैं इसके बारे में बता रहा हूँ, ये आप इसमें एक बायो लिखोगे बहुत अट्रैक्टिव और बहुत अच्छा सा, जैसे मैंने लिख रखा है comedy, entertainment, motivational reels and videos, और फिर इसको कर देंगे सेव। ये आपको बताना है फेसबुक पे आप इस पे किस तरीके के काम करोगे, कैसे और कैसे नहीं। ये सेलेक्ट योर प्रोफाइल कैटेगरी मैंने बता दी है, वहां से भी कर सकते हैं, यहाँ पे भी ये ऑप्शन है, जो कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी है यहाँ से बड़ी इजीली कर सकते हैं। दोस्तों ये बायो बहुत अच्छा लिखना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, फेसबुक को आप कंप्लीट तरीके से बताना है यहाँ पे लिख के कि आप इस पे किस तरीके के कंटेंट अपलोड करोगे, किस तरीके के नहीं, तो ही दोस्तों आपके वीडियोस पे रील्स को फेसबुक आगे ज्यादा से ज्यादा रिकमेंड करेगा। अब देखो जैसे इस थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं, पहले यहाँ पे ऑन दिखाई दे रहा था उसको ऑन कर दिया, अब दिखा रहा है टर्न ऑफ। इसका मतलब ये आपका फेसबुक का जो turn on professional mode on हो चुका है। अब दोस्तों बैक चलते हैं। अब मैं इसके अंदर बता देता हूं जो इसके Monetization Tools होते हैं अर्निंग के, वो कैसे देख सकते हैं और कैसे नहीं। ये देखिए दोस्तों, आपको दिख रहा होगा राइट साइड में ये एक थ्री डॉट का ऑप्शन, जस्ट इस पे क्लिक करते हैं और अब देखो ये प्रोफेशनल डैशबोर्ड। दोस्तों ये सेम पेज जैसे ही होता है, अगर इसके आप Professional Mode On कर लोगे तो। ये देखो मैं इसके अंदर बता देता हूं जो इसके मेन अर्निंग के टूल होते हैं, आप पैसे कैसे कमा सकते हो। ये देखो मोनेटाइजेशन, इसके ज्यादातर Monetization Tool Facebook page के और इस पे लगभग बराबर से ही होते हैं, इसमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है, चाहे आप इस पे काम करो चाहे फेसबुक पेज पे काम करो, इसमें ज्यादा कोई वो नहीं। ये देखो इसके अंदर बहुत सारे Monetization Tool होते हैं, stars, ad on reels, bonuses, in stream ad. सबसे पहले एड ऑन रील्स के लिए बात कर लेते हैं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है अर्निंग का, एड ऑन रील्स। इसका मतलब यही है, अगर आप रील्स पे काम कर रहे हो, रील्स वीडियोज अपलोड कर रहे हो, तो दोस्तों आप इस टूल को जल्दी से एनेबल करके और इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। एक चीज और बता देता हूं, इसका कोई क्राइटेरिया लिख नहीं रखा फेसबुक ने, कितने फॉलोअर्स होने चाहिए कितने नहीं। ये टोटली एक इनवाइट प्रोग्राम है। अगर आपकी रील्स अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है, वायरल हो रही है और उनके ऊपर व्यूज सही से आ रहे हैं, तो फेसबुक इसको ऑटोमेटिकली आपको इन्विटेशन का ऑप्शन आ जाएगा। और अब देखो दोस्तों, ये नीचे बता रहा हूँ इन स्ट्रीम एड, ये लॉन्ग वीडियोज के लिए होता है। अगर आप लॉन्ग वीडियोज अपलोड करोगे तो इन स्ट्रीम एड वाले ऑप्शन से अर्निंग कर सकते हो। दोस्तों इसमें दो ये मेन ही टूल होते हैं, ये बाकी स्टार्स वगैरह इनसे ज्यादा कोई इतनी अर्निंग नहीं कर सकते। एक ये एड ऑन रील्स और एक ये मैंने बताया इन स्ट्रीम एड्स। अब फ्रेंड्स थोड़ी सी बातें कर लेते हैं और देखो यार, मैं आपको पहले तो ये बता देता हूँ इनमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है, चाहे आप फेसबुक प्रोफाइल का टर्न Professional Mode On कर लो या फेसबुक पेज बना लो। फेसबुक पेज कैसे बनाते हैं, उससे कैसे अर्निंग कर सकते हैं, उसके बारे में पहले वीडियो अपलोड कर चुका हूं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप चाहो तो उसको देख सकते हो। और बाकी दोस्तों मेरे पास कमेंट आया था कि हमें ये बताइए कि फेसबुक जो प्रोफाइल है उसका Professional Mode Turn On करके हम कैसे अर्निंग कर सकते हैं और कैसे नहीं। मैंने पूरा कंप्लीट तरीके से बता दिया है फेसबुक पेज का, फेसबुक प्रोफाइल का Professional Mode कैसे टर्न ऑन करते हैं और उसके क्या-क्या Monetization Tool होते हैं जिससे हम अर्निंग कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स जाते जाते ये कह रहा हूं, अगर यार ये वीडियो अच्छा लगा और इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट ऑफ लक।